हेलो दोस्तों, नमस्ते, मैं रवि आप सभी को इस नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको जाति प्रमाण पत्र Cast Certificate ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से आवेदन करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम इस चैनल पर इसी तरह का वीडियो हमेशा अपलोड करते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय को वेस्ट नहीं करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। करते हैं दोस्तों, आपको जाति प्रमाण पत्र को बनाने के लिए सबसे पहले आपको किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जैसे कि मैं अपना यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया हूँ। उसके बाद आपको यहाँ सर्च बार में टाइप करना है R T P S. Simply दोस्तों आपको यहाँ आर टी पी एस लिख करके सर्च कर देना है। सर्च करते ही दोस्तों आपके सामने इस तरह का पेज खुल करके आ जाता है। इसमें यहाँ फर्स्ट नंबर पर आर टी पी एस फोर पर आपको क्लिक कर देना है। इसको ओपन करने के बाद दोस्तों इस तरह का यानी कि वेबसाइट का इंटरफेस खुल करके आ जाता है। यहाँ पे दोस्तों आप यानी कि जाति आवासीय आय किसी भी चीज़ को आप दो तरीके से बनवा सकते हैं। पहला तरीका है दोस्तों कि आप यहाँ से लॉगिन करके बनवा सकते हैं, यानी कि आप अपने यूजर आईडी और पासवर्ड के थ्रू इस वेबसाइट में लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आप आवेदन कर पाएंगे। और दूसरा तरीका है दोस्तों कि आप ऊपर की ओर स्क्रॉल करिएगा तो आपको यहाँ लोक सेवाओं का अधिकार की सेवाएं इस वाले सेशन में आपको यहाँ सामान्य प्रशासन विभाग का एक ऑप्शन मिलता है। इस पे दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करिएगा दोस्तों तो आपके सामने बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शन खुल करके आ जाता है। आप यहाँ से आवासीय प्रमाण पत्र का निर्गमन यानी करवा सकते हैं, यहाँ से जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, तो यानी कि बहुत सारे यहाँ से सर्टिफिकेट आप बनवा सकते हैं। दोस्तों आवासीय प्रमाण पत्र बनाने का प्रोसेस हम एक वीडियो में बना करके दिखा दिए हैं। अगर दोस्तों आप उस वाले वीडियो को अभी तक नहीं देखे हैं तो उसका लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर यहाँ पे आई बटन पर आपको शो हो रहा है, इस पर क्लिक करके आप उस वीडियो का जरूर देख लीजिएगा। तो दोस्तों जाति प्रमाण पत्र को बनाने के लिए आपको यहाँ जाति प्रमाण पत्र का निर्गमन इस पे आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करिएगा दोस्तों तो आपके सामने तीन ऑप्शन खुल करके आ जाता है, अंचल स्तर पर, अनुमंडल स्तर पर या जिला स्तर पर। तो जिस भी स्तर से आपको बनवाना है उस पर क्लिक कर देना है। तो मैं दोस्तों आपको ब्लॉक स्तर से बनवा करके दिखाने वाला हूं, तो आपको यहाँ अंचल स्तर पर यहाँ क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने यानी कि फॉर्म खुल करके आ जाता है। यहाँ देख सकते हैं फॉर्म वन यानी कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, गैर आरक्षित वर्ग, यानी कि यहाँ पे किसी भी जाति का यहाँ से आप ऑनलाइन आवेदन करके अपना जाति प्रमाण पत्र को बनवा सकते हैं। इस तरह का फॉर्म खुल करके आ जाता है, आप देख सकते हैं इस तरह से फॉर्म शो हो जाता है। तो इसको यहाँ यानी कि आपको पूरी पूरी भर लेना है। सबसे पहले आपको यहाँ दोस्तों आपको जेंडर को सिलेक्ट करना है कि आप पुरुष हैं या महिला हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ अभिवादन, यानी कि आप अपना यहाँ से सीरी अगर लगाते हैं तो सीरी भी लगा सकते हैं, या कोई अभिवादन नहीं चाहते तो यहाँ इस पर आपको क्लिक रहने देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ नेम ऑफ एप्लीकेंट यानी कि आवेदक का नाम इंग्लिश में यहाँ पे फिल कर देना है। यहाँ पे आवेदक आवेदिका का नाम यानी कि यहाँ पे हिंदी में टाइप कर लेना है। यहाँ आवेदक का पिता का नाम इंग्लिश में, यहाँ आवेदक के पिता का नाम हिंदी में, यहाँ पे दोस्तों आवेदक का माता का नाम इंग्लिश में, यहाँ पे आवेदक का माता का नाम हिंदी में टाइप कर लेना है। उसके बाद नेम ऑफ हस्बैंड, यहाँ पे दोस्तों अगर कोई शादीशुदा महिला बनवा रही है तो यहाँ पे आपको यानी उस महिला का पति का नाम यहाँ पे फिल इंग्लिश में कर लेना है और यहाँ पति का नाम हिंदी में फिल कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक अपना मोबाइल नंबर को फिल कर लेना है और यहाँ आपको एक ईमेल आईडी को फिल कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है अस्थायी पता यानी कि परमानेंट एड्रेस। यहाँ पे आप ध्यान से समझिएगा दोस्तों, यहाँ पे समझने वाली बात है कि अगर आप एक शादीशुदा महिला के लिए यानी कि जाति प्रमाण पत्र बनवाना चाहते हैं तो यहाँ पे परमानेंट एड्रेस में उसका मायके का एड्रेस यहाँ पे फिल होगा, जिसको देहाती भाषा में बोलते हैं उसका नैहर का एड्रेस यहाँ पे फिल करना होगा। और अगर आप यानी कि पुरुष हैं तो आप अपना यानी कि अस्थायी पता में भी अपना घर जो है उसका पता आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों आपको अपना स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है, जिस भी स्टेट से आते हैं यहाँ से अपना स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों जिला, आपको यहाँ से जिला को सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका जिला है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे टोटल जिला दिया गया है, अपना जिला सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ अनुमंडल को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ आपको प्रखंड या ब्लॉक को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ स्थानीय निकाय का प्रकार यानी कि आप गांव में रहते हैं या शहर में, अपने अकॉर्डिंग यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ वार्ड संख्या को फिल कर देना है। यहाँ पे आपको अपना पंचायत को सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका पंचायत पड़ता है यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको अपना विलेज को टाइप कर लेना है, जो भी आपका विलेज है उसका नेम यहाँ पे टाइप कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों आपको अपना पोस्ट ऑफिस डाकघर को यहाँ पे टाइप कर लेना है। यहाँ पे आपको पुलिस स्टेशन जो भी आपका थाना पड़ता है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपना यहाँ पे पिन कोड को फिल कर देना है। यहाँ पे अब आ रहा है दोस्तों वर्तमान पता। अगर आप लेडीज के लिए शादीशुदा के लिए यहाँ पे अगर बनवा रहे हैं तो आपको इस इस वाले में आपको यहाँ आपके ससुराल का एड्रेस यहाँ पे भरा जाएगा, यानी शादीशुदा जो महिला है उसका घर यानी उसका पति का एड्रेस है उसका एड्रेस यहाँ पे फिल होगा। या अगर आप मेल हैं यानी आप पुरुष हैं तो आप अपना यानी कि इस पर क्लिक करिएगा तो ऊपर के जैसा फिल हो जाएगा, यानी कि जो आप ऊपर फिल किए हैं यहाँ परमानेंट एड्रेस में वही वाला यहाँ पे इस पर टिक करिएगा तब यानी कि फिल हो जाएगा। जैसे आप ऊपर फिल किए हैं दोस्तों उसी तरह से अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे फिल कर लीजिएगा।
उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ आवेदक का फोटो, आपको एक अपना फोटो को यहाँ पे अपलोड करना है जो 100 केबी से कम साइज का होना चाहिए दोस्तों, और फोटो आपको तुरंत का खींचा होना चाहिए, ज़्यादा पुराना फोटो यहाँ पे नहीं होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पेशा सिलेक्ट करना है कि आप यानी कौन सा काम करते हैं, कौन सा काम है यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे स्टूडेंट हैं, आप पढ़ाई करते हैं तो यहाँ अपना स्टूडेंट सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप सरकारी नौकरी करते हैं तो यहाँ सरकारी सेवा सिलेक्ट कर सकते हैं। कोई आपका प्राइवेट सर्विस है तो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। व्यापार है, बिजनेस करते हैं तो यहाँ बिजनेस को सिलेक्ट कर लीजिएगा। या आप किसान हैं या फार्मर हैं तो आप यहाँ से फार्मर सेलेक्ट कर लीजिएगा। या आप गृह-, गृहिणी हैं, हाउस वाइफ, तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। जो भी है आपके अकॉर्डिंग अपना यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ वर्ग कैटेगरी यानी आपको वर्ग को सिलेक्ट करना है कि किस वर्ग के अंतर्गत आते हैं आप, यानी कि अत्यंत पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत आते हैं, पिछड़ा वर्ग के, या अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति या गैर पिछड़ा वर्ग, यानी जो भी आपका वर्ग है अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर लीजिएगा। वर्ग को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से अपना जाति को सिलेक्ट करना है। जिस भी जाति से आप बिलोंग करते हैं उस जाति को अपना यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जिस भी वर्ग को सिलेक्ट करेगा उसके अकॉर्डिंग जितने भी जाति आते हैं यहाँ से अपना जाति को सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आपका कोई सब कास्ट, कास्ट है तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं या अन्यथा इसे ब्लैंक ही छोड़ दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ जो इस कैप्चा शो हो रहा है इस कैप्चा को यहाँ पे फिल कर लेना है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ अपना सारा डिटेल्स को सही सही फिल कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। दोस्तों मैंने यहाँ पे सारा डिटेल्स को सही सही फिल कर लिया है। फिल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर देना है। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। ओके पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका फॉर्म जो भरे हैं उसका प्रीव्यू पेज खुल करके आ जाता है। आप यहाँ से देख सकते हैं जो भी आपने फिल किया है यहाँ पे आपका टोटल डिटेल्स खुल करके आ जाता है। अगर आप यहाँ पे कोई मिस्टेक किए हैं तो आप यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं। आप अपना सही सही यहाँ पे अपना डिटेल्स को मिला लीजिएगा। अगर आपका कोई लगता है कि मिस्टेक है तो आपको यहाँ एडिट वाले पर क्लिक करके आप यहाँ से एडिट भी कर सकते हैं, या फिर आपको सारा डिटेल्स अगर सही है तो आपको यहाँ अटैच अनेक्जर पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने इस तरह का पेज खुल करके आ जाता है। आप यहाँ से देख सकते हैं। आपको यहाँ बोला जा रहा है दस्तावेज यानी डॉक्यूमेंट सिलेक्ट। यहाँ पे दोस्तों आप सिलेक्ट पर क्लिक करिएगा दोस्तों तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन खुल करके आ जाता है। आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट्स है यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। सबसे बेस्ट है दोस्तों आधार कार्ड, क्योंकि दोस्तों सभी लोगों के पास आधार कार्ड अवेलेबल है, तो आप यहाँ से आधार कार्ड को ही सिलेक्ट कर लीजिएगा।
आधार कार्ड को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको आधार कार्ड को दोनों तरफ से फ़ोटो खींच लेना है और उसको एक पेज पर कर देना है, यानी दोनों तरफ का फ़ोटो एक पेज पर एडिट करके कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ चूज फाइल पर क्लिक कर देना है। चूज फाइल पर क्लिक करिएगा दोस्तों तो आपके सामने इस तरह का ऑप्शन खुल करके आ जाता है। यहाँ पे कैमरा का भी ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, आप डायरेक्टली यहाँ से फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं या आपको यहाँ फाइल तो सिलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है तो आप अपना अगर गैलरी में सेव करके रखें तो आप यहाँ से गैलरी से सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ से अपना डॉक्यूमेंट्स को सिलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। फाइल को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ देख सकते हैं फाइल का नेम आ जाता है, यानी कि उसका नाम शो हो जाता है। उसके बाद दोस्तों सेव एनेक्जर पर आपको यहाँ क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने फिर से प्रीव्यू पेज आपका खुल करके आ जाता है। आप यहाँ से देख सकते हैं इसमें जो भी आपने फिल किया है अपना अकॉर्डिंग यहाँ से सही सही मिला लीजिएगा यहाँ पे, क्योंकि दोस्तों आपको लास्ट चांस मिलता है अपना डिटेल्स को मिलाने के लिए। अगर आपको किसी भी प्रकार का यहाँ पे गड़बड़ लगता है तो दोस्तों आप यहाँ से बैक पर क्लिक करके यानी कि कैंसिल करके आप फिर से इसको एडिट कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद दोस्तों अगर आपको लगता है कि सारा डिटेल्स यहाँ पे सही सही है तो आपको यहाँ लास्ट में आपको यहाँ सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करते हैं दोस्तों आपका यानी कि आवेदन सक्सेसफुल सबमिट हो जाता है। उसके बाद यहाँ से आपका रिसीविंग जनरेट हो जाता है। आप यहाँ से देख सकते हैं इस तरह का आपका रिसीविंग जनरेट हो जाता है। नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करिएगा दोस्तों तो आपको यहाँ एक्सपोर्ट टू पीडीएफ पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करते हैं दोस्तों जो आपका रिसीविंग है आपके फ़ोन में डाउनलोड होकर के आ जाता है, एक पीडीएफ के रूप में डाउनलोड हो जाता है। आप देख सकते हैं इस तरह से शो हो जाता है, इसमें आपका सारा डिटेल्स दिया गया है। यहाँ पे दोस्तों आपको दिया गया है सेवा प्रदान करने की संभावित तिथि तेईस बारह दो हज़ार बाईस, यानी कि आज दोस्तों हम यहाँ पे बारह तारीख को वीडियो शूट कर रहे हैं दोस्तों, और यहाँ तेईस बारह दो हज़ार बाईस को आपको यानी कि सेवा प्रदान करने की तिथि मिल रही है, यानी कि आपको दस दिन का लगभग टाइम लिया जा रहा है दोस्तों। दस दिनों के अंदर में आपका यहाँ से जाति प्रमाण पत्र बनकर रेडी हो जाएगा। तो दोस्तों हम इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप क्लियर करके बता दिए हैं कि किस तरह से आपको फॉर्म को फिल करना है, किस तरह से आपको डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है और किस तरह से शादीशुदा महिला का बनवाना है। अगर दोस्तों किसी भी कारण से आपको फॉर्म का रिजेक्ट कर दिया जाता है तो आप उस स्थिति में जो अभी आप ऑनलाइन आवेदन किए हैं उसमें जो आपका रिसीविंग जनरेट हुआ है उसको आपको साइबर कैफ़े से आपको प्रिंट करवा के निकलवा लेना है और उस रिसीविंग को ले करके अपने मुखिया से साइन करवा करके वहाँ पे ब्लॉक में जो आरटीपीएस काउंटर पर कर्मचारी रहते हैं उसके पास जाना है और वहाँ से आपको इशू कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आपको इस वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल पर आप फर्स्ट टाइम पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम इस चैनल पर इसी तरह का हेल्पफुल वीडियो हमेशा अपलोड करते रहते हैं, जिससे कि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।
और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे कि उन्हें भी इस तरह का हेल्पफुल वीडियो मिल सके। और दोस्तों आपके मन में किसी भी तरह का सवाल है, किसी भी तरह का कंफ्यूजन है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, हम उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आपको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।